हेलो दोस्तों, welcome to Result Guru channel. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम रोज़ यहाँ ग्यारह बजे लाइव होते हैं के लिए बायोलॉजी के लिए। जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लें ताकि आज का लेक्चर। यस, अच्छा ज्वाइन कर चुके हैं। यस नीलम गुड मॉर्निंग बेटा, Lakshmi Pal good morning, Banke Bihari good, Ayesha good morning. Ma'am कब आओगे बेटा? हम आ चुके हैं, चलो कर लेते हैं। तो मैंने आपको बताया कि आज की जो हमारी क्लास होगी क्या होगी। हमने एक नई सीरीज निकाली है जिसमें हम यूनिट वाइज हर एक यूनिट को, जितने भी आपके सिलेबस में यूनिट्स हैं उन यूनिट्स के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। तो आज की हमारी यूनिट वाली है कौन सी? Plant Physiology और Ecology पे। आपने Ecology अभी अभी पढ़ी है इसलिए सब बच्चों को याद होगा। कुशवाहा, रुचि कुशवाहा गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। चलो तो आ, आप सभी को याद होगा अभी अभी Ecology पढ़ के आए, Ecology के और Plant Physiology, ये इसके जितने क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं हमने आज वो सारे के सारे डिस्कस करने हैं। तो आपको भी क्या करना है, आंसर फटाफट आंसर करने हैं क्योंकि आपको आते होंगे। हमने कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से पढ़े हुए हैं, हर कॉन्सेप्ट को हमने एक एक डिटेल में पढ़ा हुआ है। आज हम उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करें, ठीक है। मैम आपकी वॉइस कट कट हो रही है, अच्छा अब क्लियर आ रही है? निशा क्लियर आ रही है? Good morning Arabia, very good morning बेटा। चलो हमने, मैंने आपको थोड़े दिन पहले भी और मैं रोज़ आपको बोलती हूँ, हमारा जो अब ये है, आपको प्ले स्टोर पे आपको मोबाइल ऐप मिलेगा जिसमें कौन सा Result Guru लाइव क्लासेस, आपको डेली नोट्स, एमसीक्यूज और PDF प्रोवाइड कराई जी कराई जाएंगी ऑन डेली बेसिस, ठीक है। तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं फटाफट से। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैंने Ecology कौन कौन से चैप्टर बोले हैं, Ecology की यूनिट प्लस Plant Physiology, जितना भी पार्ट इन दोनों से आता है हम सब यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो फटाफट से अब क्वेश्चन करेंगे। का एग्जाम कब तक होगा बेटा? यूपी टीजीटी पीजीटी का एग्जाम एक दो महीने में हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, ऐसा सुना जा रहा है कि मार्च के बाद इसका एग्जाम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपके पास टाइम है, लेकिन आप ये अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन अभी सॉल्व कर पा रहे हो तो that means कि आपकी प्रिपरेशन भी क्या हो रही है, स्ट्रांग हो रही है, ठीक है। मैम प्रो, प्रोवाइडेड नहीं हो रही है क्लास एमसीक्यू की। अच्छा PDF की बात कर रहे हैं बेटा, चलो तो मैं बात करती हूँ, किसकी बात करेंगे हम? बात करेंगे हम बात करेंगे, अब मूव करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन पे। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, जल्दी से देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है, यस, फर्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following pair is mismatch. इसमें से कौन सा पेयर मिसमैच है, कौन सा आपको लगता है कि मैच नहीं हो रहा है। न्यूक्लियर पावर किसके इक्वल दे रखा है आपको, रेडियो एक्टिव वेस्ट के। Solar energy green house effect के इक्वल दे रखा है, fossil fuel burning release of CO2 के इक्वल दे रखा है, और बायोमास बर्निंग ऑफ CO2 के इक्वल दे रखा है। तो आप जल्दी से मुझे इसका आंसर बताएंगे। यस, सभी लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर करेंगे। क्या बोला है, न्यूक्लियर पावर, जो न्यूक्लियर पावर प्लांट लगे होते हैं उसमें से कौन सा वेस्ट निकलता है, रेडियो, रेडियो एक्टिव वेस्ट निकलता है। जो बड़ी बड़ी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स लगे हुए होते हैं उसमें से कैसा वेस्ट निकलता है, रेडियो एक्टिव वेस्ट निकलता है, जो किस में डाल दिया जाता है, या तो सॉइल के अंदर या वाटर के अंदर, जिससे वाटर बॉडीज भी क्या हो जाती है, इफेक्टेड होती है। फॉसिल फ्यूल के बर्निंग से भी रिलीज ऑफ CO2 निकलता है, है ना। फॉसिल, पूर्णिमा कह रही है सी होगा इसका आंसर। बेटा फॉसिल फ्यूल्स को जब बर्न करते हैं तो किसका एमिशन होता है, कौन सी गैस एमिट होती है, एमिशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड होता है, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड। आपके जो फ्यूल्स हैं, आपके जो पेट्रोल है, सीएनजी गैस है, ये सब क्या है, ये सारे फॉसिल फ्यूल्स है। एलपीजी है, ये सब क्या है, फॉसिल फ्यूल है। अगर इसमें से, अगर इसको एमिट करते हैं, इसके अंदर से क्या निकलता है, कौन सी गैस रिलीज होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की गैस रिलीज होती है। अगर मैं बायोमास की बात करूं कि बायोमास को बर्न करते हैं तब भी क्या आता है, CO2 release होती है, ये भी सही है। लेकिन सोलर एनर्जी को green house effect, solar energy green house, solar energy तो बोला जाता है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट से बचने के लिए आप सोलर एनर्जी का यूज करते हैं, ठीक है। जैसे सोलर एनर्जी हम कहाँ कहाँ यूज करते हैं, सोलर एनर्जी को हम किस में कन्वर्ट करते हैं, हीट एनर्जी में भी कन्वर्ट करते हैं, हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में भी कन्वर्ट करते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, yes, Arabia B is correct, Nisha B is correct, very nice, Neelam B is correct, Ayesha B is correct, very good. तो आपने देखा कि सोलर एनर्जी किसके लिए यूज करी जाती है, ग्रीन हाउस एनर्जी से ग्रीन हाउस इफेक्ट नहीं होता, ये गलत मिसमैच्ड है। जबकि सोलर एनर्जी तो आप क्या बचा रहे हो, अपने को भी बचा रहे हो, आप एनवायरमेंट को भी बचा रहे हो। ये क्या कर रहे हैं, कैसा है, एनवायरमेंट फ्रेंडली है, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, B. Now next, next question क्या कहता है, identify the correctly match pair. अब आपको क्या करना है, करेक्टली मैच करना है पेयर को। जल्दी जल्दी करेंगे हम क्वेश्चंस को क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन हैं। यहाँ पे ऑप्शन आपको दे रखे हैं, कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं। क्योटो प्रोटोकॉल क्लाइमेटिक चेंज के लिए होता है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ग्लोबल वार्मिंग के लिए होता है, बेसल कन्वेंशन बायोडाइवर्सिटी के लिए होता है, रामसर कन्वेंशन ग्राउंड वाटर पॉपुलेशन के लिए होता है। यस, तो ये कुछ आपको नाम दे रखे हैं किसके, जो कुछ प्रोटोकॉल्स चलाए गए थे, कुछ ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी जिन्होंने जिस जिस चीज़ के ऊपर काम किया था। क्योटो प्रोटोकॉल ने किस पे, क्लाइमेटिक चेंज पे काम किया था, मॉन्ट्रियल ने प्रोटोकॉल ने किस पे काम किया था, बेसल ने, रामसर ने, ये आपको बताना है। अगर हम सबसे पहले बात करें मॉन्ट्रियल की, यस, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? मैम आपकी वॉइस कट हो रही है, बीच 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 में कट हो रही है, वॉइस क्लियर नहीं आ रही है।
एक बार से सभी बच्चे बता देंगे। यस बताओ। चलो सबसे पहले अगर हम बात करें बेसल कन्वेंशन और रामसर की, तो रामसर कन्वेंशन किसके लिए यूज किया गया था? वेटलैंड्स के लिए यूज के लिए यूज किया था, वेटलैंड के लिए। बेसल वाला किसके लिए किया गया था? हजार्ड्स, हैजार्ड्स वेस्ट के लिए, वेस्ट मटेरियल के लिए। तो ये बायोडाइवर्सिटी के लिए नहीं किया गया था, ये नहीं किया। मॉन्टेरल के लिए, मॉन्टेरल भी किसके लिए नहीं किया गया था? Global warming. लेकिन कायोटो प्रोटोकॉल किसके लिए किया गया था? क्लाइमेटिक चेंज। ये किया था ग्रीन, ग्रीन हाउस गैस, ठीक है। ये कहाँ पे हुआ था? जापान में हुआ था। ये कहाँ पे हुआ था? जापान में हुआ था, क्योटो में। इसका नाम क्योटो प्रोटोकॉल रख दिया, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? यहाँ पे एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी, किसमें? जापान में, जिसमें बहुत सारी कंट्रीज को बुलाया गया था कि वो क्लाइमेटिक चेंज पे कौन-कौन से एक्शंस उठाना चाहती है, जिसमें ग्रीन हाउस गैस एमिशन का क्या आया था, एक वो आया था कि ग्रीन हाउस गैस जो एमिट हो रही है उसको कैसे रोका जाए, ठीक है। तो ये क्लाइमेटिक चेंज के लिए किया गया। क्लियर है इतनी बात? A is correct, very good बेटा, वेरी नाइस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो, फटाफट से आंसर बताओ। More than 70% of world's fresh water is contained in. सबसे ज्यादा फ्रेश वाटर, ये तो बहुत बार मैं बता चुकी हूँ आपको कि 70% जो फ्रेश वाटर है कहाँ पे पाया जाता है? अंटार्कटिका में, पोलर आइस में, ग्लेशियर्स में, माउंटेन में या ग्रीनलैंड में? फटाफट से इसका आंसर बताएँगे। Yes everybody in the chat box. 70% of world's fresh water कहाँ पे मिलता है, कहाँ से लिया गया है, कहाँ पे है, कहाँ पे कंटेंट होता है? अंटार्कटिका में, पोलर आइस में, ग्लेशियर्स में, माउंटेन्स में। आप ये सोचो कि आपके लिए ये एमसीक्यूज कितने इंपॉर्टेंट। अगर आपके पास एक जगह पे ये सारे एमसीक्यू, मैंने आपको बताया कि केवीएस का एग्जाम क्या होता है, जो अब नए नए क्वेश्चंस कहाँ से बनेंगे, जो पिछले क्वेश्चंस हैं उन्हीं को आप अगर रिवाइज कर दोगे ना तो आपका 50% सिलेबस कंप्लीट होगा, ठीक है। तो अभी मैं बात कर रही हूँ कि ये एमसीक्यूज आपके लिए इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब आप रिवीजन करोगे तो एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है। तो 70% ऑफ वर्ल्ड फ्रेश वाटर कौन कंटेन करता है? अंटार्कटिका, पोलर आइस, ग्लेशियर्स, माउंटेन्स या ग्रीनलैंड? कौन करता है? पोलर आइस। पोलर आइस में कितना होता है? 70% फ्रेश वाटर मिलता है सबसे ज्यादा। वर्ल्ड का 70% फ्रेश वाटर आपको कहाँ मिलता है? पोलर आइस में। चलो next, according to IUCN red list, what is the status of red panda? Red panda का क्या स्टेटस है? ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज है, ये वनरेबल स्पीशीज है, एक्सटिंक्ट है, ये एंडेंजर्ड है। यस बताओ कौन सी स्पीशीज है? Red panda. अब आपको रेड पांडा देखने को नहीं मिलता क्योंकि ये कौन सी स्पीशीज है? एंडेंजर्ड है। कौन सी स्पीशीज है? एंडेंजर्ड स्पीशीज।
ठीक है, जो किसमें क्या होने वाली है, अब एक्सटिंक्ट होने वाली है। और इसका रीजन क्या है? ड्यू टू डिफॉरेस्ट्रेशन। डिफॉरेस्ट्रेशन और पोचिंग कर देते हैं, एंड पोचिंग शिकारी, शिकार करना, डिफॉरेस्ट्रेशन करना, जिसके कारण ये स्पीशीज क्या होती जा रही है, एंडेंजर्ड स्पीशीज। तो रेड लिस्ट में ये कौन सी स्पीशीज है? Endangered species. Yes Shivangi, very good morning बेटा, कहाँ थी? Neelam C D is correct, Nisha D is correct, Arabia D is correct, very good very nice. तो कैसी स्पीशीज है? Endangered. Next, prolonged liberal irrigation of agricultural field is likely to create the problem. अगर बहुत लंबे समय तक किसी एग्रीकल्चरल फील्ड को क्या देते रहे, पानी देते रहे, इरिगेशन करते रहे, उसमें किसकी प्रॉब्लम हो जाएगी? एसिडिटी की, एरिडिटी की, सेलिनिटी की या मेटल टॉक्सि मेटल टॉक्सिसिटी की? यस, फटाफट से इसका आंसर बताएंगे। अगर बहुत लंबे समय से किसी एग्रीकल्चरल फील्ड क्या देते रहे, इरिगेशन करते रहे, तो उसमें किसकी प्रॉब्लम क्रिएट होगी? ये आंसर बताना है आपको। जब बहुत लंबे समय तक क्या होता है कि पानी देते रहते हैं, बहुत लंबे समय तक क्या देते रहते हैं, इरिगेशन करते हैं, इरिगेशन करते हैं, तो आपको पता है सॉइल खराब हो जाती है, सॉइल में न्यूट्रिएंट्स कम हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? न्यूट्रिएंट्स कम हो जाते हैं, न्यूट्रिएंट लॉस हो जाता है, वहां पे वाटर लॉगिंग हो जाती है। क्या होती जाती है? वाटर लॉगिंग हो जाती है। ठीक है, जो जाइलम वेसल्स हैं वो ज्यादा से ज्यादा क्या करने लग जाते हैं, पानी का आ, पानी लेने लग जाते हैं, और उस पानी में क्या होता है, वो पानी सलाइन भी होता है, जिसके कारण वहां की सैलिनिटी पे इम्पैक्ट पड़ता है। किस पे इम्पैक्ट पड़ता है? सैलिनिटी पे। ठीक है, क्लियर है इतनी चीज? सी होगा। Yes, very good Shivangi, very nice. Neelam very good, Ayesha very good, very nice. तो चले आगे मूव करें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या था? Salinity. Which of the following is not used for disinfection of drinking water? कौन सी चीज, कौन सी चीज हम नहीं यूज करते किसके लिए? ड्रिंकिंग वाटर को डिसइंफेक्ट करने के लिए। क्लोरीन आपको पता है डाला जाता है, ओजोन आपको अब यूवी रेज और ओजोन से भी आपका क्या करा जा रहा है, इन्फेक्शन। क्लोरामाइन या फिनाइल, यस, कौन सा नहीं यूज करते हैं किसके लिए? डिसइंफेक्ट करने के लिए, किसको? ड्रिंकिंग वाटर को। फटाफट से इसका आंसर बताएंगे। Salinity is correct, very nice. अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करो बेटा। क्या बोला है, जो पानी हम पीते हैं उसको डिसइंफेक्ट करने के मेथड्स क्या क्या हैं? मेथड्स क्या क्या हैं? या तो उसमें यूवी रेज देते हैं, यूवी रेज देते हैं, या उसमें क्लोरीन ऐड करते हैं, क्लोरीन ऐड करते हैं, या फिल्ट्रेशन के प्रोसेस से करते हैं, सेडिमेंटेशन करते हैं, ठीक है। जबकि फिनाइल, यस, फिनाइल थोड़ी यूज करते हैं ड्रिंकिंग वाटर को। फिनाइल कैसा होता है? टॉक्सिक होता है, ये तो हम यूज नहीं करते हैं।
ठीक है, क्लियर है इतनी बात? आप देखते हो फिनाइल को हम किस लिए यूज करते हैं? ऑब्जेक्ट को डिसइंफेक्ट करने के लिए आप किसी फिनाइल का यूज करते हो, जैसे फ्लोर हो गया, कोई ऑब्जेक्ट हो गया, उसको डिसइंफेक्ट करने के लिए फिनाइल का यूज करते हैं, लेकिन ड्रिंकिंग वाटर के लिए फिनाइल का यूज नहीं करते। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? D. Now next question, next question देखो क्या कहता है, photosynthetic active radiation PAR has the following range of wavelength, they provide a beautiful area for recreation. क्या प्रोवाइड करता है? ब्यूटीफुल एरिया देता है रिक्रिएशन के। Next, one can observe tropical plants there. एक क्या कर सकता है इसको? ट्रॉपिकल प्लांट्स वहां पे ऑब्जर्व कर सकता है। They allow ex situ conservation of germ plasm या they provide the natural habitat for wild life. तो पार का क्या लेना देना है? पार, पार क्या होता है? फोटो सिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन। पार कितना होता है? 400 टू 700 नैनोमीटर। यस, क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन? क्या बोल रहे हैं बच्चे? पार तो दे रखा है आपको, उसका करेक्ट ऑप्शन बताना है कि क्या होगा। ठीक है, जल्दी से बताओ इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा। Yes, everybody in the chat box, PAR कहाँ यूज किया जाता है? यस, फटाफट बताओ। तो आप सभी लोग जानते हैं कि पार कौन यूज करता है? प्लांट्स यूज करते हैं। किसके लिए यूज करते हैं? फोटोसिंथेसिस के लिए यूज करते हैं। किसके लिए यूज कर रहे हैं? फोटोसिंथेसिस के लिए। क्या रेंज है? 400 टू 700 नैनोमीटर। जो किसमें, किसमें विजिबल होता है? स्पेक्ट्रम में। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है? Chlorophyll A and chlorophyll B. Chlorophyll A और क्लोरोफिल बी क्या होते हैं? केपेबल होते हैं। किसके लिए? फोटोसिंथेसिस के लिए। यहाँ मोर लाइट एब्जॉर्ब करते हैं, तो वो क्या, वहां पे क्या ऑब्जर्व होता है? ट्रॉपिकल प्लांट्स ऑब्जर्व होते हैं। Good morning Deepak Tanwar, good morning बेटा। शिवांगी ने क्या बोला था? अच्छा, अभी आंसर नहीं दिया इसका। नीलम बोल रही थी B. Okay Neelam, very nice. Arabia बोल रही थी D. They provide natural habitat for wild life. इस नहीं, वाइल्ड लाइफ को नेचुरल हैबिटेट ही थोड़ी देते हैं। पार का मेन काम क्या होता है? फोटोसिंथेसिस करना। वो कहाँ पे ऑब्जर्व होगा? ट्रॉपिकल प्लांट्स में। जो ऊपर प्लांट्स होते हैं वो मैक्सिमम क्या ले लेते हैं? लाइट को, लाइट की वेवलेंथ को, कौन सी? 400 टू 700 को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। किस पूरे स्पेक्ट्रम से, जहाँ पे उनमें क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी सबसे ज्यादा होता है, जो किसके लिए हेल्प करता है? फोटोसिंथेसिस के लिए हेल्प करता है। ठीक है, दीपक तनवर गुड मॉर्निंग बेटा। दिया मैम वीडियो रुक गया था। ओके, वीडियो रुक गया था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Photosynthesis in C four plants is related less limited by atmospheric CO2 level because और प्लांट्स होते हैं CO2 का तो एटमॉस्फेरिक CO2 का लेवल होता है लेस होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे four carbon acids are primary initial CO2 fixation product है, ये तो ठीक है। वहाँ पे फोर कार्बन एसिड्स होता है जो क्या करता है, क्या करता है, CO2 को फिक्स करता है सबसे पहले। The primary fixation of CO2 is mediated by via PEP carboxylase, PEP carbo carboxylase करता है वहाँ पे। Effective pumping of CO2 into bundle sheath cells. Rubisco in C four plants has higher affinity for CO2। इसमें बोला है जो C O four, C four plants होते हैं, क्या होते हैं, सी फोर प्लांट्स होते हैं, उसका क्या बोला आपसे, क्वेश्चन ध्यान से सुनो और आंसर भी ध्यान से करना है। Photosynthesis in C four plants is relatively less limited by atmospheric C levels because, yes, मेरी साइड तो वीडियो भी स्टॉप हो रही है और वॉइस भी कट रही है, वॉइस भी कट रही है। यस, क्या बता रहे हैं इसका आंसर? अगर मैं बात करूँ शुगर केन की, अगर मैं बात करूँ शुगर केन की, तो शुगर केन में फिक्स कौन करता है एटमॉस्फेरिक CO2 को? एटमॉस्फेरिक CO2 को कैसे फिक्स होता है वो? फिनाइल पेप। तो क्या बनाता है ये? ऑक्सैलो एसिटेट बनाता है। द प्रेजेंस ऑफ कौन से? पेप कार्बोक्सिलेज। यही पढ़ा है सबने, सबने यही पढ़ा है कि भूल गए हो? सी ओ फोर प्लांट्स में यही पढ़ा है हमने कि कौन करता है फिक्स, कौन करता है? पेप करता है। पेप किस में कन्वर्ट करता है? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में कन्वर्ट करता है। और कौन सा एंजाइम चाहिए होता है? पेप कार्बोक्सिलेज चाहिए होता है। ये किस में होता है? सी फोर प्लांट्स में होता है। ठीक है, ये क्या होता है? इनको लेस लिमिटेड, इसको क्या चाहिए होता है? कम अमाउंट का CO2 चाहिए होता है, क्योंकि ये मीजोफिल शीट से, इनके पास एक क्या होती है, क्रेनाज एनाटमी होती है। ये क्या करते हैं, मीजोफिल सेल से जो, अ, CO2 है वो कहाँ पे कर देते हैं? बंडल शीट में कर देते हैं, जहाँ पे दोबारा फिक्सेशन होता है किसका? CO2। तो effective pumping of CO2 into bundle sheath cells की वजह से इनको लेस लेवल चाहिए होगा। नाज एनाटमी भूल गए, मीजोफिल शीट से नीचे आता है, यहाँ मीजोफिल शीट्स होते हैं, यहाँ कौन से बंडल शीट सेल्स होते हैं, यहाँ से यहाँ आ जाता है CO2। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? तो इसका आंसर होगा सी। यस मैम, आपको मेरे आंसर नहीं मिल रहे हैं क्या? मिल रहे हैं बेटा? वॉइस कम क्यों आ रही है बार बार आपकी मैम? वॉइस कम आ रही है दीपक तनवर, वॉइस कम आ रही है बेटा? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताएँगे आप फटाफट से। क्लोरोफिल इन क्लोरोप्लास्ट कहाँ पे पाया जाता है? क्लोरोफिल कहाँ पे लोकेटेड होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर? क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर सबको याद है? क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर सबको याद है? यहाँ पे पूछा है कि क्लोरोफिल कहाँ पे पाया जाता है? क्लोरोफिल कहाँ पे पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर? ग्राना में, पेरिनॉइड में, स्ट्रोमा में या ग्राना एंड स्ट्रोमा में? यस, फटाफट से इसका आंसर बताएँगे।
जल्दी से बंडल शीट सेल्स में रुबिस्को प्रेजेंट होता है। यस, कौन सा? Carboxylase. Ma'am question number mention किया करो प्लीज। ओके बेटा, ओके ठीक है, नेक्स्ट टाइम से दीपक तनवर। मैम माइक ठीक कीजिए, माइक ठीक नहीं है, आपको आवाज नहीं आ रही है? आवाज आ रही है सबको? Chlorophyll in chloroplast is located in, chlorophyll सबसे पहले मेरे को बताओ लोकेटेड कहाँ होता है, कहाँ पे होता है? थैलाकॉइड मेम्ब्रेन में, है ना, थैलाकॉइड मेम्ब्रेन में होता है इन क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो थैलाकॉइड मेम्ब्रेन होता है वहां पे क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है कि नहीं होता है? यस बताओ, ये क्या है? एक लाइट ट्रैपिंग पिगमेंट है, लाइट ट्रैपिंग पिगमेंट है। थैलाकॉइड एक के ऊपर स्टैक्ड होते हैं, है ना, ऐसे लगे होते हैं थैलाकॉइड, और इसी पूरे पार्ट को हम क्या बोलते हैं? ग्राना बोलते हैं। ठीक है, क्या बोला बेटा? क्वेश्चन नंबर नाइन है। हाँ, तो ये सारे जो थैलाकॉइड मेम्ब्रेन होते हैं ये एक के ऊपर एक स्टैक्ड होते हैं, ये क्या होते हैं? स्टैक्ड होते हैं, तो इसी को ही हम क्या बोलते हैं? ग्राना बोलते हैं। तो थैलाकॉइड मेम्ब्रेन के ऊपर अगर क्लोरोफिल प्रेजेंट है तो मतलब ग्राना है वो, क्योंकि एक एक के ऊपर एक थैलाकॉइड मेम्ब्रेन होती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? ग्राना बोलते हैं। और स्ट्रोमा में क्या होते हैं? स्ट्रोमा में तो एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो क्या करते हैं? डार्क रिएक्शन करते हैं। किसके अंदर? फोटोसिंथेसिस में। ठीक है, जबकि जो ग्राना होती है वो उसमें पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं जो किसमें हेल्प करते हैं? लाइट रिएक्शन में। लाइट रिएक्शन में फोटोसिंथेसिस का जो लाइट रिएक्शन है वो कहाँ परफॉर्म हो रहा है? ग्राना में। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? चलें आगे, चलो नहीं, अब पूछा गया क्वेश्चन सुनना। As compared to a C3 plants, how many additional molecule of ATP are needed for net production of one molecule of hexose sugar by C4 plants? ये क्वेश्चन आपने बहुत मैंने ये टॉपिक आपको इतने डिटेल में बताया था C3 and C4 plants का, है ना। अगर जिसको अभी ये याद नहीं है ना C3 और C, एक बार प्लीज पीछे की वीडियो पे जाओ, फोटोसिंथेसिस की वीडियो पे जाओ और एक बार रिवाइज कर लो, क्योंकि C3 और C4 cycle बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपको ऑप्शंस क्या दे रखे हैं? As compare to C3 plants, how many additional molecule of ATP are needed for the net production of one molecule? किसका? हेक्सोज का, मतलब शुगर बनाने का, ग्लूकोज बनाने का। 2 6 0 12 आपको पता है C3 में। सबसे पहले अगर हम बात करें, चलो C4 की बात करते हैं। C4 में CO2 molecule, every CO2 molecule कितना करता है?
ट्वाइस, दो बार फिक्स्ड होता है। और हेक्सोस शुगर में कितना बनाता है? ट्वेल्व बनाता है। कितने बनाता है? ट्वेल्व एटीपी बनाता है, ठीक है। जबकि आप जानते हो कि सी फोर के अंदर, सी फोर प्लांट्स के अंदर आपको कितने ट्वेल्व मॉलिक्यूल एटीपी मॉलिक्यूल ज्यादा चाहिए होते हैं, किससे? थ्री सी थ्री से। ट्वेल्व एटीपी ज्यादा चाहिए होते हैं, यस। वहां पे टोटल एटीपी कितने बनते हैं? एटीन और ट्वेल्व कितने? थर्टी। जबकि वहां पे सिर्फ कितने बनते हैं? एटीन, ट्वेल्व एक्स्ट्रा चाहिए होते हैं, जो किसमें बनते हैं? बंडल शीट सेल्स में। कितने हो गया? ट्वेल्व। टोटल एटीपी कितने बनते हैं? थर्टी। एटीन कितने किस किस में बनते हैं? सी थ्री में भी बनते हैं, सी थ्री। तो टोटल में से माइनस कर दो, कितने बचे? ट्वेल्व। ट्वेल्व एटीपी किसको चाहिए होता है? एक्स्ट्रा है, किसमें? सीओ फोर में। इसीलिए ये क्या है? एक्सपेंसिव है। सी फोर क्या है? एक्सपेंसिव है, क्योंकि इधर ज्यादा अमाउंट का एटीपी चाहिए होता है। क्लियर है इतनी बात? ट्वेल्व एटीपी मोर, यस। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट क्वेश्चंस देखते रहो। Chemosynthetic theory of ATP synthesize in chloroplast and mitochondria. अच्छा, जो कीमोसिंथेटिक थ्योरी होती है एटीपी सिंथेसाइज की क्लोरोप्लास्ट के अंदर और माइटोकॉन्ड्रिया, किस पे बेस्ड होती है? कीमोसें-, कीमोऑस्मोटिक थ्योरी क्या कहती थी? यस, सभी लोगों को पता है कीमोऑस्मोटिक थ्योरी क्या थी? Chemo osmotic theory of ATP synthesis, yes, क्या था? एटीपी जनरेशन, किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में, है ना, यही कहता था माइटोकॉन्ड्रिया में। और ये एटीपी डिराइव कैसे होता था वहां पे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर? आप जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया का जो ये वाला लेयर होती है, ये वाली, है ना, इसमें क्या लगे होते हैं? F naught F one synthetase लगा होता है, एटीपी सिंथेटेज भी बोलते हैं जिसको, जो कैसे काम करता है, कैसे? Yes, very good, very good Shivangi, very nice, Nikita Gupta very good. यहाँ पे क्या होता है? Development of, development of proton gradient, proton gradient का डेवलपमेंट होता है, वेरी नाइस। प्रोटॉन वापस जाते हैं और किसका सिंथेसिस होता है? एटीपी का। इसका कन, इसमें कंफर्मेशन चेंज होता है, इस सिंथेटेज के अंदर क्या होता है? कंफर्मेशन चेंज होता है, इसके कारण एटीपी जनरेट होता है। किसमें? एडीपी प्लस फॉस्फेट किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एटीपी में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, प्रोटॉन ग्रेडियंट की वजह से। क्लियर है इतनी बात? जब फोटोलाइसिस होता है और फोटोलाइसिस में H प्लस आयन लूमेन के अंदर बहुत ज्यादा हो जाते हैं तो प्रोटॉन ग्रेडियंट आ जाता है, है ना, तब ये एफ नॉट एफ वन काम करता है, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? तो proton gradient is correct, very nice, very nice.
यस बेटा, very good, very good Nikita, beauty of nature very good, Amit Pal very good, Shivangi very nice. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। PAR photosynthetic active radiation has the following range of wavelength 400 to 700, 450 to 950, 340 to 450, 500 to 600। क्या पूछा है? फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन पूछा है, पार के बारे में पूछा है, PAR. F1, F2 particle on thylakoid membrane pump proton to stroma. Yes, ठीक है, A very good Nikita Gupta, very good Neelam, very good Nisha, very good, very nice Arabhya, very nice Shivangi, very good बेटा, नाइस। चलो इतने पूरे स्पेक्ट्रम में से वो कितनी ही, कितनी लाइट एब्जॉर्ब करता है? लाइट कितनी एब्जॉर्ब करेगा? तो 400 टू 700 नैनोमीटर होगी, है ना, उसी को ही हम क्या कहते हैं? पार कहते हैं। चलो next, in light reaction, light reaction के अंदर फोटोसिंथेसिस का जो लाइट रिएक्शन होता है, ऑक्सीजन कम्स फ्रॉम, वहां पे ऑक्सीजन किससे आता है? वाटर से, CO2 से, सॉइल से या एटमॉस्फेयर से? यस, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा? क्या क्वेश्चन पूछा है? In light reaction of photosynthesis oxygen comes from, कहां से आएगा? Yes, very good, very good, जल्दी से आंसर करो फटाफट से, जल्दी बताओ। ऑक्सीजन कम्स फ्रॉम फोटोलाइसिस, भूल गए? Yes, very good Neelam, very nice Arabhya, very good Nikita, very good, music very music go, okay very good, Banke Bihari very nice, beauty of nature very good, Shivangi CO2 कैसे बेटा? फोटोलाइसिस, फोटोलाइसिस कहाँ पे होता है? लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है। कैसी रिएक्शन है? लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है। किसकी? फोटोसिंथेसिस की, जिसमें H2 का दो प्रोटॉन्स की प्रेजेंस में क्या होता है? फोटोलाइसिस होता है, दो इलेक्ट्रॉन बनते हैं, टू एच प्लस बनता है, प्लस ओ बनता है, ये ऑक्सीजन, ठीक है, क्लियर है? Oxygen is liberated from water molecule, clear है? लाइट रिएक्शन में फोटोसिंथेसिस में क्या होता है? भूल गए? फोटोलाइसिस होता है। फोटोलाइसिस किसका होता है? वाटर का होता है। शिवांगी क्लियर हो गया बेटा? यस। किसने किया था इसका experiment? Samuel Ruben and Martin काम ने, मार्टिन काम ने किसका यूज करके? रेडियो, रेडियो एक्टिव आइसोटोप का यूज करके। हाँ वेरी गुड।
हेल्प टू प्रूव प्रूव्ड, इन्होंने क्या प्रूव किया था कि जो ये नेसेंट ऑक्सीजन है कहाँ से आ रहा है? फोटोलाइसिस से आ रहा है, ठीक है। No ma'am wrong typing, okay बेटा ओके, मैं वही सोचूं कि शिवांगी ने इतना सिंपल आंसर कैसे गलत कर दिया, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है फटाफट से बताओगे। Product of light reaction of photosynthesis is carbohydrates, ATP, ADP, O2 और NADPH, ATP और O2। Yes क्या होगा? Yes Ruben and Kaman, yes चलो बताओ इसका आंसर क्या होगा। उन्होंने रेडियो टॉप रेडियो एक्टिव आइसोटोप का यूज किया था, ठीक है। Oxygen come from water, yes. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, लाइट रिएक्शन का, लाइट रिएक्शन का प्रोडक्ट पूछो, पूछो बताओ क्या होगा। NADPH, ATP और O2। Shivangi कह रही है डी होगा, ओके। निकिता कह रही है डी होगा, नीलम कह रही है डी होगा, पूर्णिमा कह रही है डी होगा, आयशा कह रही है D, beauty of nature D, music word कह रहा है C, okay, ATP D, D, Arabia D, Deepak Tanwar B, ठीक है। जो लाइट रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस होते हैं वो क्या प्रोड्यूस करते हैं? वो प्रोड्यूस करते हैं एटीपी को और एनएडीएफ, एनएडीपीएच को, है ना। जो फिर बाद में जाके डार्क रिएक्शन में जाके ये किस में कन्वर्ट होते हैं? डार्क रिएक्शन में। डार्क रिएक्शन में जाके ये किस में कन्वर्ट होते हैं? कार्बोहाइड्रेट का सिंथेसिस होता है ना। यहां से क्या बनता है? एनर्जी बनती है, और यहां से जाके क्या बनता है? कार्बोहाइड्रेट का सिंथेसिस। यहाँ पे पीएस सिस्टम वर्क करता है, पीएस वन और पीएस टू, तो यहाँ पे एनएडीपीएच और एटीपी और O2, O2 कैसे? फोटोलाइसिस के द्वारा। क्लियर है? क्योंकि फोटोलाइसिस तो इसमें ही होता है, लाइट रिएक्शन में होता है, अभी हमने देखा। तो ये क्या होगा? लास्ट वाला इज करेक्ट, वेरी नाइस। चले आगे, चलो next. During which state in the complete oxidation of glucose is the greatest number of ATP molecules formed from ADP? इसमें से ये बताना है आपको कि कौन सी स्टेज में क्या होता है, कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है किसका? ग्लूकोज का, और वहां से सबसे ज्यादा एटीपी के मॉलिक्यूल्स जब कन्वर्जन होता है पायरुविक एसिड का एसिटोल में, जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होता है, या ग्लाइकोलिसिस होती है, या क्रेब्स साइकिल होती है। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, किसकी बात करेंगे? ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस में आंसर कर रहे हैं बच्चे। मैम, मैम को निशा नजर नहीं आई। आई है बेटा, निशा तो सबसे पहले आई थी, और निशा ने सबसे पहले मैम से ये भी पूछा था कि मैम आप कहाँ रह गए, है ना, बोला था मैंने।
ठीक है, क्लियर है? ईटीसी, यस आंसर आ गया, मैम के बताने से पहले ही आंसर आ गया। आपको पता है ग्लाइकोलाइसिस में 4 एटीपी एंड 2 एनएडीपीएच मॉलिक्यूल बनते हैं, है ना? 2 एनएडीपीएच मॉलिक्यूल्स बनते हैं किसके अंदर? ग्लाइकोलाइसिस के अंदर। फिर ये किसमें जाता है? ईटीसी के अंदर जाता है, ठीक है। फिर यहाँ पे ऑक्सीडेटिव डी कार्बोक्सिलेशन होता है जहां पे कोई भी एटीपी नहीं बनता, ठीक है। क्रेब्स साइकिल के अंदर, क्रेब्स साइकिल के अंदर 2 एटीपी बनते हैं और 2 एटीपी बनते हैं, 6 NADPH2 बनते हैं, NADH2 बनते हैं, और कितने एफएडी कितने बनते हैं? 2, 2 FADH2 बनते हैं। फिर ये भी किसमें चले जाते हैं? ईटीसी में चले, ठीक है, क्रेब्स साइकिल के अंदर। ग्लाइकोलाइसिस के दौरान, पूरे ग्लाइकोलाइसिस में कितने? 20 एटीपी बनते हैं। कितने? 20 बनते हैं एटीपी ग्लाइकोलाइसिस में। यस, फटाफट से आंसर बताओ। 4 एटीपी बनते हैं किसमें? 4 एटीपी बनता है ग्लाइकोलाइसिस में, ये लिखा तो है। So the net gain, net gain कितना होता है? 38 एटीपी का, है ना? नेट गेन कितना होता है? और सबसे ज्यादा किसमें बनते हैं? ईटी, ईटीसी में, क्योंकि सारे के सारे किसमें चले जाते हैं? ईटी, जहां इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होता है, है ना, वहां पे चले जाते हैं, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर होता है, वहां पे कोई भी एटीपी जनरेट नहीं होता, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में सबसे ज्यादा क्या बनता है? एटीपी बनता है। ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। कंप्लीट ऑक्सीडेशन भी वही होगा। कंप्लीट ऑक्सीडेशन मतलब कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो जाएगा किसमें? CO2 में, वाटर में। अभी तो बीच में पायरुविक एसिड और एसिटाइल सीओए बनता है, फिर वो ग्लाइकोलाइसिस साइकिल के अंदर जाता है, ओ क्रेब्स साइकिल के अंदर जाता है, ठीक है। चलो next, respiration in which type of process? Respiration एक कैसा प्रोसेस है? कैटाबॉलिक, मेटाबॉलिक, एनाबॉलिक या none? Yes yes clear, okay Nisha, very good बेटा। मेरे को बताओ रेस्पिरेशन कैसा प्रोसेस है? रेस्पिरेशन एक कैसा प्रोसेस है? मैंने बताया रेस्पिरेशन एक प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, शुगर जो है उसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, कंप्लीटली ऑक्सीडाइज करता है। तो इसमें यहाँ पे शुगर का क्या हो रहा है, शुगर का ब्रेकडाउन हो रहा है, ब्रेकडाउन हो रहा है into carbon dioxide and water में, कार्बन डाइऑक्साइड और एंड वाटर में। इसके कारण एक कैसा प्रोसेस है एक, यस फटाफट। निकिता गुप्ता कह रही है ए, ब्यूटी ऑफ नेचर कह रहा है बी, शिवांगी कह रही है केमिकल। शिवांगी केमिकल कहाँ लिखा है? केमिकल कैटाबॉलिक होगा वो, है ना। यस, नीलम कह रही है ए, रक्षिता कह रही है ए, लक्ष्मी बाल, लक्ष्मी पाल कह रहा है, कह रही है ए, अराबिया कह रही है ए, पूर्णिमा कह रही है सी, एनाबॉलिक।
नहीं बेटा, फोटोसिंथेसिस कैसा है? एनाबॉलिक है, जिसमें कोई चीज बनती है, जैसे CO2 और H2O मिलके क्या बना रहे हैं आपका? शुगर बना रहे हैं। ये कैसा है? इसमें बन रही है चीज, ये कैसा है? एनाबॉलिक है, एनाबॉलिक है, ठीक है। जबकि आपका रेस्पिरेशन क्या है? कैटाबॉलिक है, इसमें कोई चीज टूट रही है, टूट रही है ना, शुगर का ब्रेकडाउन हो रहा है, ठीक है। तो ये कैसा प्रोसेस है? Catabolic. Neelam very good, Nikita very good, Nisha very good, very nice. चलो वेरी गुड बेटा, respiration is catabolic process. Next, the ability of Venus fly trap to capture insect is due to, किसका क्वेश्चन आ गया अब ये? मैसेज नहीं दिख रहा है क्या? आयशा मैसेज आपका दिख रहा है, ए आपने किया है, वेरी गुड। मैम थोड़ा सा समझा लो, कैटाबॉलिक ही है वो। अच्छा थोड़ा सा समझ लूं, ठीक है, केमिकल की जगह कैटाबॉलिक है, और मैम समझ ले। शिवांगी क्या हुआ? चलो इस क्वेश्चन की तरफ देखो, क्या बोला है आपको पता है जो इंसेक्टिवोरस प्लांट होते हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट कौन है ये? Venus fly trap. Venus fly trap क्या है? एक इंसेक्टिवोरस प्लांट। ये किसको, इंसेक्ट को क्या कर रहा है? ट्रैप कर रहा है। क्या कर रहा है? इंसेक्ट को ट्रैप कर रहा है। यहाँ पे क्या है? Insectivorous plants are green, but insectivorous habit की क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पे डेफिशिएंसी होती है। मैंने आपको बताया था डेफिशिएंसी होती है किसकी? नाइट्रोजन रिच सॉइल की, सॉइल की। तब क्या होता है, जब ये प्रेशर, कौन सा प्रेशर, टर्गर, ये वाला टर्गर प्रेशर चेंज हो जाता है, किसके अंदर? इसकी वॉल्स के अंदर। तो ये क्या करते हैं, ये ट्रैप करते हैं इंसेक्ट इसके प्रेशर के थ्रू। तो यहाँ पे क्या होता है, रैपिड टर्गर प्रेशर में जब क्या आ जाता है, चेंजेस आ जाते हैं, किसकी? लीफ में, किसकी? फ्लाई ट्रैप की। फ्लाई ट्रैप की लीफ के अंदर जब टर्गर प्रेशर चेंज होता है तो ये क्या करता है, और इंसेक्ट लैंड पे, लैंड पे होता है तो ये क्या कर लेता है, उसको ट्रैप कर लेता है। क्या कर लेता है, ट्रैप कर लेता है, ठीक है। यस, जब टर्गर प्रेशर उसके अंदर चेंज हो जाता है, यस, किसकी? लीफ के अंदर, तो उसके लीफ, तभी तो उसके लीफ ऐसे डाउन, टर्गर प्रेशर जैसे ही रिलीज होगा, अंदर अब टर्गर प्रेशर नहीं है तो वो क्या करेगा, इजीली मूव कर जाएगा, मूव कर जाएगा तो उस, वो अपने आप को बंद कर लेता है और इंसेक्ट ट्रैप हो जाता है उसके अंदर, ठीक है। और ये होता कहाँ है, जहाँ नाइट्रोजन रिच सॉइल नहीं होती, डेफिशिएंसी होती है, ठीक है। ये उसी इंसेक्ट से, उसी इंसेक्ट से क्या लेते हैं, न्यूट्रिशन लेते हैं, उसी को डाइजेस्ट करके उससे न्यूट्रिशन लेते हैं, ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है which is the site of Krebs cycle. Krebs cycle की साइट क्या है, क्लोरोप्लास्ट, गोल्गी बॉडीज, माइटोकॉन्ड्रिया या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
यस, जल्दी बताओ, डी बोल रहे हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्रैब साइकिल पूछिए बेटा, क्रैब साइकिल, क्रैब साइकिल कहाँ होती है? कैसे भूल सकते हो ये क्वेश्चन? ये वाला क्वेश्चन कोई कैसे भूल सकता है भाई? क्रैब साइकिल पूछी है कहाँ पे होती है, कहाँ पे होती है क्रैब साइकिल? लक्ष्मी पॉल कह रहे हैं डी, लक्ष्मी पॉल कह रहे हैं D, mitochondria, okay, music C, Neelam D, Ayesha C. C क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया, ओके, सी, सी सब कह रहे हैं सी, सभी कह रहे हैं सी। दीपक तनवर कह रहे हैं सी बी, सी बी, सी बी और बी भी। तो यूकैरियोट्स के अंदर, यूकैरियोट्स के अंदर, यूकैरियोट्स के अंदर तो क्रैब साइकिल होती है, क्रैब साइकिल जिसको हम क्या बोलते हैं? सिट्रिक साइकिल भी, क्या बोलते हैं? सिट्रिक। और क्या बोलते हैं? टीसीए साइकिल भी बोलते हैं ना, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, ठीक है, जहां पे क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट्स को ब्रेक डाउन करने के लिए सीरीज ऑफ रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। यहाँ ये किसके अंदर होता है? माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, क्लियर है? Mitochondria, very nice, very nice. चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि gibberellins can promote seed germination because of their influence on. क्या बोला है इसमें? आ, आपको ऑप्शन क्या दे रखे हैं? Gibberellins can promote seed germination. Gibberellin क्या प्रमोट करता है? सीड जर्मिनेशन। क्यों करता है? Rate of cell division, production of hydrolysis enzyme, synthesis of abscisic acid, absorption of water through hard seed coat. Gibberellin क्या पूछा है? गिबरलिन। यस, कौन बताएगा? बहुत अच्छे से पढ़ा है ये भी हमने, प्लांट हार्मोन में पढ़ा था। गिबरलिन क्या करता है? गिबरलिन क्या करता है? प्रमोट करता है किसको? Seed germination. सीड जर्मिनेशन क्या बोल रहे हैं? इसका आंसर आ रहा है मैम के स्क्रीन में कमेंट सही नहीं जाते हैं। मेरे, मेरी स्क्रीन ना थोड़ी दूर है, मेरे को थोड़ा देख के पढ़ना पड़ता है, ठीक है। स्पेस का चक्कर पड़ गया मैम, वो स्पेस का, अच्छा ठीक है, ओके ओके दीपक तनवर, ओके। शिवांगी कह रही है मैम के स्क्रीन में कमेंट नहीं जा रहे हैं। Production of hydrolysis enzyme, okay okay. Action of, ये क्या करता है? प्रोडक्शन करता है किसका? बताया था मैंने, हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम का, एंडोस्पर्म के अंदर है ना, किसके अंदर? एंडोस्पर्म के अंदर, एंडोस्पर्म के अंदर। जैसे कौन कौन से थे? प्रोटीएजेस, अमाइलेज, लाइपेज, Which help, किसमें हेल्प करते हैं ये? Which help to mobilise, mobile किसका, किसका मोबाइल करते हैं, कौन, किसका mobilised? Store nutrients, store nutrients का मोबिलाइजेशन करते हैं, इसमें प्रोडक्शन ऑफ हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम, तभी तो सीड जर्मिनेट होता है, है ना। आपको नहीं भूलने वाले, ओके, मैं भूलने भी नहीं दूँगी, है ना, मैं इतने अच्छे बच्चों को भूलने भी नहीं दूँगी। चलो नेक्स्ट, नीच ओवरलैप इंडिकेट्स क्या? शेयरिंग ऑफ वन और मोर, क्या बोला है? निशे ओवरलैप इंडिकेट्स, क्या ओवरलैप करता है? Sharing of one और more resources between two species, mutualism between two species, active cooperation between two species, two different parasites on the same host. ठीक है, ठीक है आयशा, ठीक है, चलो डन। बोल रहे हैं जब सिलेक्शन हो जाएगा तो मैम को पार्टी मिलेगी। चलो नेक्स्ट बताओ, निशे, इकोलॉजिकल निशे क्या होता है? बताया अभी अभी ecology में पढ़ के आए हो, अभी अभी, बिल्कुल। कृपया बनाए रखिए हमारे ऊपर, कृपया तो पूरी है बेटा, बस आप मेहनत करते रहो, कोई छूटेगा नहीं। Total interaction of species with its environment और इट्स फंक्शन, बेसिकली किससे? उसके फंक्शन से, तो क्या कहते हैं? निशे बोलते हैं, ठीक है। क्या होता है, मैंने आपको बताया था ये पूरा हैबिटेट है, लेकिन एक स्पीशीज और दूसरे स्पीशीज ए और बी, इन दोनों के बीच का इंटरैक्शन क्या कहलाता है? निशे कहलाता है। ये पूरा एरिया निशे का है, ये पूरा एरिया हैबिटेट का है, निशे हैबिटेट के अंदर ओवरलैप करता है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं? Sharing of one और more resources between two species, दो स्पीशीज के बीच में एक और एक से ज्यादा वन और मोर रिसोर्सेज जब क्या होती है, शेयर होती है, उसको क्या बोलते हैं? निशे बोलते हैं। Very nice, very nice, A is correct. Banke Bihari very good, Ayesha very good, Deepak Tanwar very good, Shivangi very good, Arabia very nice. चलो बहुत ही अच्छा, वो मजा आ रहा है आप लोगों के आंसर सुन के। Which of the following is considered a hotspot of biodiversity in India? Yes, biodiversity आपको फोर हॉटस्पॉट्स के बारे में पता है, फोर हॉटस्पॉट्स प्रेजेंट है इंडिया में, कौन कौन से? Himalayas, Himalayas, Western Ghats, Western Ghats, Indo Burman region और संडरलैंड, इसको निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड भी बोलते हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं तो बताओ, कौन सा है इसमें से हॉटस्पॉट, कौन सा है जिसको बायोडाइवर्सिटी का हॉटस्पॉट बोला गया है?
वो सब अयोध्या दर्शन करने आए। ओके मैम के साथ Western Ghats, yes Western Ghats is correct. तो मैंने अभी आपको बताया कौन कौन से हॉटस्पॉट हैं बायोडाइवर्सिटी के, फोर है इंडिया में, कौन कौन से? Himalayas, Western Ghats, Indo Burman region और कई निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स भी होते हैं, ठीक है, इनको नि-, निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स भी बोलते हैं। चलो next, in photosystem one the electron acceptor is, yes कौन सा है, कौन सा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है किसके अंदर? फोटोसिस्टम वन के अंदर, फोटोसिस्टम वन की बात की गई। यस बताओ फोटोसिस्टम वन कौन सा है, कहां से कहां तक होता है फोटोसिस्टम वन, जल्दी बताओ, कब से बुला रही हूँ। ओके ठीक है मैम आएंगी अब पक्का, सिलेक्शन ले लो। सबसे पहला फोटोसिस्टम वन में कौन है? प्लास्टोसाइनाइन एंड, अ, प्लास्टोसाइनाइन है, सल्फर प्रोटीन है, फेराडॉक्सिन है, साइटोक्रोम है। यस जल्दी बताओ कहां से कहां तक? प्लास्टो, प्लास्टोसाइनिन से, प्लास्टोसाइनिन से फेराडॉक्सिन तक फोटोसिस्टम वन होता है, है ना। तो iron sulphur protein, very nice. कौन सा है? फेराडॉक्सिन, फेराडॉक्सिन जिसको क्या कहते हैं? आयरन कंटेनिंग सल्फर कहते हैं। मैंने आपको बताया था अगर पूछा जाए इसमें कौन सा एलिमेंट पाया जाता है, आयरन और सल्फर। ये क्या है? आयरन कंटेनिंग सल्फर प्रोटीन है, ठीक है, which is the first pigment, the first pigment that accept electron in photosystem one, ठीक है। चले आगे, B, very nice, very good, very good, very nice बेटा, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? During photo respiration reaction occurs in the oxygen consuming. Photo respiration के दौरान जो रिएक्शंस होती हैं उसमें ऑक्सीजन कंज्यूमिंग रिएक्शन कहां पे होती है? तो oxygen consuming reaction, oxygen, oxygen consuming reaction कहां पे हो रही है, किसके दौरान? फोटो रेस्पिरेशन के। Grana of chloroplast and peroxisomes, stroma of chloroplast, stroma of chloroplast and mitochondria, या stroma of chloroplast and peroxisomes. Photo respiration कहां पे होता है? फोटो रेस्पिरेशन कहां पे होता है? प्लांट्स में होता है ना। जब क्या हो जाता है? Concentration of oxygen increases, increase कर जाता है, तो राइबोलोज, ये जो रिबस्को एंजाइम है, राइबोलोज कार्बोक्सी एंजाइम कंबाइन किसके साथ कर जाता है? ऑक्सीजन के साथ, इंस्टेड ऑफ CO2। CO2 की जगह ये रिबिस्को, इसको किसकी?
रुबिस्को किसके साथ कर जाता है? O2 के साथ कर जाता है, क्योंकि सी ओ टू का वो अमाउंट ज़्यादा होता है CO2 का कम होता है, तो ऑक्सी ऑक्सीजनेज की तरह काम करने लगे। This process is considered as wasteful for plants, है ना। कहाँ से होता है? सी थ्री साइकिल में होता है। कौन कौन से ऑर्गेनल्स चाहिए होते हैं? क्लोरोप्लास्ट। कौन कौन से? परऑक्सीजोम्स, पर पर और एक और जल्दी बताओ, माइटोकॉन्ड्रिया। तीनों चाहिए होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, यही तीनों चाहिए होते हैं, क्लोरोप्लास्ट, परऑक्सीजोम्स और माइटोकॉन्ड्रिया, यही चाहिए होते हैं। कहाँ होती है? परऑक्सीजोम में और क्लोरोप्लास्ट के ग्राना में। कौन सी रिएक्शन होती है? ऑक्सीजन कंज्यूम, ग्लाइकोलेट जिसमें कन्वर्ट होता है, grana of chloroplast and peroxisome. Yes Nikita, very good, very good बेटा। Stroma of chloroplast, okay okay okay, अच्छा ठीक है ठीक है, स्ट्रोमा में होता है, यस ये नहीं होगा, वेरी नाइस, स्ट्रोमा में होता है, क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में होता है और परऑक्सीजोम्स में होता है। इसमें क्या करता है क्लोरोप्लास्ट, यहाँ पे ग्लाइकोलेट, ग्लाइकोलेट कहाँ चला जाता है? ग्लाइकोलेट चला जाता है परऑक्सीजोम्स में, और वहां पे वो किस में कन्वर्ट हो जाता है? ग्लाइकोऑक्सैलिएट में, है ना, यहाँ पे ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में। फिर वो ग्लाइसिन में बनता है, फिर वो किस में बनता है? ग्लाइसिन में। वो किसके अंदर बनता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, ठीक है। फिर वो दोबारा क्लोरोप्लास्ट में चला जाता है फॉर्मेशन। याद है कि कुछ नहीं याद है? ए होगा, ए होगा, यस, ए नहीं होगा, डी होगा, यस। वो ग्राना लिखा था, स्ट्रोमा में होता है क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, तो डी इज करेक्ट। दोबारा से बताऊं, यहाँ पे किसी को कोई डाउट है तो दोबारा से बताऊं, डायग्राम बना के बता दूं एक बार। क्लोरोप्लास्ट, ऐसे एक डायग्राम बनाया था मैम ने, यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट लिखा था, यहाँ पे क्या लिखा था, परऑक्सीजोम्स लिखा था, यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया दिखा था। तीनों में स्टेप्स बताए थे मैंने आपको कि कौन कौन से होते हैं। क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है, यस, दोबारा से बताऊं, चलो एक ब्लैंक स्लाइड में बता ही देती हूँ। यहाँ पे हमने एक डायग्राम बनाया था, मैंने आपको बताया था जब यहाँ पे CO2 अंदर जाता है, यहाँ पे कौन होता है, रुबिस्को होता है, यहाँ पे क्या होता है, O2 भी अंदर जाता है, है ना। ये किसकी बात कर रही हूँ मैं, क्लोरोप्लास्ट की बात। ये क्या करता है रुबिस्को, इसको फॉस्फोग्लाइस फॉस्फोग्लाइकोलेट में कन्वर्ट करता है, टू पीजी में, है ना। और यहाँ से टू पीजी से ये ग्लाइकोलेट में कन्वर्ट होता है, ग्लाइकोलेट में कन्वर्ट होता है। यहाँ पे कौन सा एंजाइम होता है? पीजीपी। जब ये किसके साथ कंबाइन कर रहा है? O2 के साथ कंबाइन, ठीक है। ये ग्लाइकोलेट अब कहाँ पे चला जाता है? ये ग्लाइकोलेट चला जाता है परऑक्सीजोम्स में, peroxisome. I think kind of ma'am, no means yes. अच्छा, नो मीन्स यस, ठीक है। मुझे लगा आपने बोला है जी मैम बताओ, ठीक है। तो अब ग्लाइकोलेट किससे करेगा? ग्लाइकोऑक्सिलेट बनाएगा, ग्लाइकोऑक्सिलेट बनाएगा। जैसे यहाँ पे O2 जाता है और H2O बाहर निकलता है, है ना। फिर ये ग्लाइसिन में कन्वर्ट होता है, ये ग्लाइसिन माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है, ठीक है। फिर ग्लाइसिन से सीरीन बनता है, फिर सीरीन इधर जाता है दोबारा परऑक्सीजोम में, फिर यहाँ पे हाइपो, हाइपोपायरुवेट बनता है, है ना। फिर ये ग्लिसरेट में कन्वर्ट होता है, फिर ग्लिसरेट दोबारा इसमें साथ जुड़ जाता है, पीजी दोबारा इसके साथ जुड़ जाता है। ऐसा प्रोसेस होता है, लेकिन वेस्ट है किसके लिए? प्लांट्स के लिए, ठीक है। समझ आ गई? तो कहाँ होता है? Stroma of chloroplast and peroxisome. Next, an enzyme that stimulate germination of barley seeds is protease, invertase, amylase या लाइपेज। क्या पूछा है? बार्ले सीड के अंदर जर्मिनेशन कौन करता है? यस, फटाफट से इसका आंसर बताएँगे। An enzyme that can stimulate germination of barley seeds कौन करता है? एम्ब्रियो। प्रोटीएज करता है, इंटर, इन्वर्टेज करता है, अमाइलेज करता है या लाइपेज करता है? तो आपका एम्ब्रियो होता है किससे रिच होता है? कौन से? गिबरलिन से, है ना। गिबरलिन्स क्या ब्रेक करता है? डॉर्मेंसी को, और क्या करता है? जर्मिनेट करता है, ठीक है। कुछ आंसर आ रहे हैं। नीलम कह रही है प्रोटीएज, अल्फा अमाइलेज, यस, ये क्या है? एक डाइजेस्टिव एंजाइम है जो किसका ब्रेकडाउन करेगा? कार्बोहाइड्रेट्स का, ठीक है। ये डाइजेस्टिव एंजाइम स्टिमुलेट करता है कौन? By the synthesis of alpha amylase, जिसकी वजह से क्या होता है? मोबिलाइज मोबिलाइज स्टोर्ड होते हैं न्यूट्रिएंट, स्टोर्ड न्यूट्रिएंट्स मोबिलाइज्ड होते हैं, ठीक है। क्लियर है इतनी बात? तो कौन सा है वो? अल्फा अमाइलेज का होगा, ठीक है, अल्फा अमाइलेज। क्लियर है इतनी बात? Alpha amylase, very good, very nice, very good बेटा, very good Shivangi, very good Isha, very good, Ayesha very good, Deepak Tanwar very good, beauty of nature protease नहीं होगा बेटा, अल्फा अमाइलेज होगा। Arabia Khan very good, Nikita very good, alpha amylase very good. क्या सीड जर्मिनेशन के लिए अल्फा अमाइलेज चाहिए होता। चलो।
Which of the following ecosystem type has the highest annual net primary productivity? Net primary productivity, NPP की बात की गई, कौन सी होती है? जो ग्रॉस में से, ग्रॉस में से आर माइनस कर दो तो एनपीपी निकल जाता है, नेट प्रोडक्टिविटी निकल जाता है। ग्रॉस में से जो प्लांट्स यूटिलाइज कर लेते हैं उसको अगर माइनस कर दो तो क्या निकल जाती है? ग्रॉस वाली निकल जाती है। मैंने आपको बताया था मोस्ट प्रोडक्टिव इकोसिस्टम, जब इकोसिस्टम के बारे में बता रही थी तो मैंने आपको एक मोस्ट प्रोडक्टिव इकोसिस्टम बताया था, कौन सा होता है, कौन सा होता है जल्दी से बता दो फटाफट से। बच्चे बोल रहे हैं बी, नीलम बोल रही है बी, निकिता बोल रही है B, tropical rain forest, very nice, क्योंकि यहाँ के प्लांट्स कैसे होते हैं? एवरग्रीन होते हैं, एवरग्रीन होते हैं ना, तो एवरग्रीन होंगे और यहाँ पे वेजिटेशन भी ज्यादा होता है ना, डेंस होता है, वेजिटेशन भी कैसा होता है? डेंस होता है, तो ज्यादा प्रोडक्टिविटी होगी और लाइट भी ज्यादा क्या करेंगे? एब्जॉर्ब करेंगे, प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा होगी, है ना। तो यहाँ पे nine thousand kilo calorie, kilo calorie पर square metre, पर स्क्वायर मीटर पर ईयर में प्रोड्यूस हो। हमने एक जब मैंने क्लास में आपको बताया था तब भी बताया था tropical, yes tropical rain forest is very nice. Nikita Gupta, Shivangi, Neelam, Ayesha, Lakshmi Pal, Nisha, beauty of nature, Nikita Gupta very good. वो टोटल था बेटा 170 टोटल था मिलियन टन्स, ठीक है। चलो next, geometric representation characteristic of ecosystem, biotic community, population या लैंडस्केप। जहां पे आप जियोमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन करते हो, किसका? किसी भी चीज का, जहां पे आप क्या करते हो? जियोमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन करते हो, उसको क्या कहते हैं? इकोसिस्टम कहते हैं, बायोटिक कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं जल्दी बताओ। पॉपुलेशन के अंदर, याद है, पॉपुलेशन के अंदर इंडिविजुअल की डिफरेंट, इंडिविजुअल की डिफरेंट, मैम सेम टाइम सेम जगह। क्या हुआ, क्या हुआ निशा को? एजेस, जिसमें आप एज स्ट्रक्चर बना रहे थे, एज का स्ट्रक्चर बना रहे थे, है ना, पोस्ट प्री, तो वो किसमें देख रहे थे हम? जियोमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन, पॉपुलेशन। क्लियर है? सी पॉपुलेशन, इकोसिस्टम नहीं होगा बेटा, पॉपुलेशन होगा। जियोमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन किसका कैरेक्टरिस्टिक है? पॉपुलेशन का, जिसमें आप पोस्ट रिप्रोडक्टिव, प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव स्टेज, एज के अकॉर्डिंग हम क्या बना रहे थे? जियोमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन दे रहे थे। ठीक है, क्लियर है? चलें आगे, next. The first acceptor of electrons from an excited chlorophyll molecule of photosystem 2 is, हाँ वहाँ हम एक्सपोनेंशियल ग्रोथ और लॉजिस्टिक ग्रोथ भी बता रहे थे। यस, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, क्या पूछा है? फर्स्ट इलेक्ट्रॉन, क्या बोला है? First electron acceptor from an excited chlorophyll molecule. Photosystem two की बात की गई है। आप किसकी बात की गई है? फोटोसिस्टम टू की। जब फोटोन लाइट किस पे पड़ती है? क्लोरोफिल पे पड़ती है, क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल में पड़ती है। तो क्लोरोफिल का मॉलिक्यूल क्या हो जाता है? एक्साइट हो जाता है, है ना, एक्साइटेड हो जाता है। तो ये एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है। और यहाँ पे क्या हो रहा होता है? यहाँ पे फोटोलाइसिस का प्रोसेस होता है और प्रोटॉन आगे चला जाता है। यहाँ पे क्या होता है? फोटोलाइसिस होता है और ये प्रोटॉन आगे चला जाता है, है ना। तो फोटो सिस्टम वन में जो कैप्चर करता है सबसे पहले वो कौन सा होता है? आयरन सल्फर प्रोटॉन। सी नहीं होता, क्यूनोनॉन होता है। यस, क्या होता है? क्यूनॉन होता है। ये किस में होता है? फोटो सिस्टम वन में होता है, जबकि फोटो सिस्टम टू में पूछा है। मैम अगर गलत देगी तो तुम्हें सही देना है। क्लियर है? क्लियर है इतनी बात? तो क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन? क्यूनॉन होगा, क्यूनॉन होगा। यस, ये मैम ने किसका लिख दिया था? फोटो सिस्टम वन का। फोटो सिस्टम टू में सबसे पहले क्या आता है? क्यूनॉन आता है। ठीक है, क्लियर है? यस, प्लास्टोक्यूनॉन। क्लियर? चले आगे। चलो मैं यही देख रही थी, मैं अभी यहाँ पे लिखूंगी तो बच्चे भी लिखना शुरू तो नहीं कर देंगे डी सी। कई बच्चों ने लिख दिया, निकिता ने भी लिख दिया सी। बेटा फोटो सिस्टम टू है यहाँ, वन नहीं है। चलो next question. In the leaves of C four plants, malic acid formation during C O two fixation occurs in the cell of, क्या पूछा है? सी फोर प्लांट्स के बारे में पूछा। सी फोर प्लांट्स में जो मैलिक फॉर्मेशन होता है, मैलिक एसिड फॉर्मेशन होता है, कहाँ पे होता है? सी फोर प्लांट्स के अंदर। यस, कौन बताएगा? फटाफट बताओ। सी फोर प्लांट के अंदर, वो भूल गए, एक डायग्राम मैम बनवाती है ऐसे करके, बनवाती है ऐसे करके, ऐसे एक नई शीट पे बना लेते हैं, अच्छे से समझ में आए। डायग्राम बना, एक डायग्राम बनाते हैं। ये वाले कौन से होते हैं? मीसोफिल, और ये वाले कौन से होते हैं? बंडल शीट होते हैं। यहाँ से एटमॉस्फेरिक सी ओ टू आता है, एच सी ओ थ्री और फॉस्फोइनोल, फॉस्फोनोल पायरुवेट आता है। तो ये क्या बनाता है? फिक्सेशन करता है किसके अंदर? सी फोर साइकिल में। और यहाँ से ये ट्रांसपोर्ट हो जाता है किसके अंदर? यस, जल्दी बताओ किसके अंदर?
यहाँ पे यहाँ पे क्या होता है? बंडल शीट के अंदर C four cycle C four acid fixation Calvin cycle के अंदर, यहाँ पे डीकार्बोक्सिलेशन होता है इसका। डीकार्बोक्सिलेशन होता है, जहाँ से CO2 बाहर निकल जाता है और सी थ्री एसिड बन जाता है, जो कहाँ पे वापस ट्रांसफ़र हो जाता है, इसके अंदर ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट हो जाता है। यही था कि नहीं था? यस जल्दी बताओ, था कि नहीं था? यस सी फोर कहाँ पे बनता है ये वाला एसिड? बंडल शीट के अंदर। कहाँ पे बनता है? बंडल शीट के अंदर। तो आपसे यही पूछा गया है, कहाँ पे बनेगा? बंडल शीट बंडल शीट्स के अंदर बनेगा। जल्दी बताओ। हाँ तो ट्रांसपोर्ट होके जा रहा है। Malic acid go to transport हाँ लेकिन बन कहाँ रहा है? यहाँ पे फॉर्मेशन पूछा है। गलत है ये, यहाँ ट्रांसपोर्टेशन नहीं पूछा है, यहाँ फॉर्मेशन पूछा है। फॉर्मेशन तो मीजोफिल के अंदर हो रहा है। कुछ देखते नहीं है ध्यान से। क्लोरोफिल पिगमेंट कहाँ पे प्रेजेंट है? मीजोफिल के अंदर, जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन हो रहा है, जिसके कारण क्या बन रहा है? मैलिक एसिड बन रहा है। तो मैलिक एसिड का फॉर्मेशन कहाँ हो रहा है? मीजोफिल में। यस शिवांगी ने सही बोला, मीजोफिल होगा मैम। बेटा कहाँ है ध्यान? बंडल शीट में ट्रांसपोर्टेशन होता है। अभी तो मैं दिखा रही थी कि ट्रांसपोर्टेशन बंडल शीट में होता है, लेकिन फॉर्मेशन पूछा है यहाँ। यहाँ क्या पूछा है? मैलिक एसिड का फॉर्मेशन। तो CO2 का फिक्सेशन तो मीजोफिल शीट, मीजोफिल सेल्स में ही होता है। मीजोफिल सेल में मैलिक एसिड बनता है। ठीक है, क्लियर है? चलें आगे। चलो, the overall goal of glycolysis क्या पूछा है? Next question. The overall goal of glycolysis, Krebs cycle and electron transport system is the formation of. मेरा भी करेक्ट था, मेरा भी करेक्ट था। ओके, वेरी नाइस। सही बताओ कोई। मीसोफिल होगा, दीपक तनवर। ठीक है, चलो नेक्स्ट। तो ओवरऑल क्या है, ओवरऑल गोल क्या है किसका? ग्लाइकोलिसिस का, क्रेब्स साइकिल का और, और ट्रांसपोर्ट सिस्टम का। न्यूक्लिक एसिड का फॉर्मेशन करना, एटीपी करना स्मॉल यूनिट्स में, ATP in large oxidation reaction में, या शुगर्स का फॉर्मेशन करना। यस, फटाफट बताओ, ओवरऑल गोल पूछा है, ओवरऑल गोल पूछा है किसका, किस किसका? ग्लाइकोलाइसिस का, क्रेब्स साइकिल का और ईटीसी का। ये क्या है? सेलुलर रेस्पिरेशन प्रोसेस है, है ना? सेलुलर रेस्पिरेशन में तीनों प्रोसेस होते हैं, जहां पे क्या बनती है? एनर्जी प्रोड्यूस होती है, प्रोड्यूस एनर्जी।
लेकिन एनर्जी किसमें? स्मॉल स्मॉल यूनिट। ऐसा ही तो नहीं एक रिएक्शन हो गया उसमें एक ऑक्सीडेशन, सीधा ही ऑक्सीडेशन हो गया कार्बोहाइड्रेट्स का, तो एटीपी कहाँ पे बनता है? स्मॉल स्टेप वाइज यूनिट। ठीक है, क्लियर है? तो सबने आंसर सही किया। Shivangi very good, Devendra very good, beauty of nature very good, Deepak Tanwar very good, Shivangi small step wise, Ayesha very good, Arabia very good, Lakshmi Paul very good, very nice. चलो very good. Next, next question क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है all enzymes of TCA cycles are located in mitochondrial matrix except one which is located in inner mitochondrial membrane in eukaryotes and in cytosol in prokaryotes. The enzyme is, ये क्वेश्चन जब हम पढ़ा रहे थे ना तो मैंने वहां पे दो स्टार मार्क दिखे थे, आपको याद है? जब मैंने ये आपको कॉन्सेप्ट बताया था तो मैंने बोला था यहाँ पे दो स्टार मार्क कर लो, तो आज भी याद है कि ये वाला नहीं होता है इसमें। यस, सारे के सारे एंजाइम, ऑल एंजाइम्स किसके अंदर? टीसीए साइकिल के अंदर। अगर ये आंसर नहीं बताएंगे ना तो मैं तो, मैं तो सोचूंगी बायोलॉजी भूल गए हैं ये। अगर सारे के सारे एंजाइम टीसीएल साइकिल के माइटोकॉन्ड्रियल के मैट्रिक्स में होते हैं, माइटोकॉन्ड्रियल के कहाँ पे होते हैं? मैट्रिक्स में होते हैं। लेकिन एक एंजाइम है जो इनर मेम्ब्रेन में पाया जाता है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में पाया जाता है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में है वो, जल्दी से बता दो। Succinate dehydrogenase, very nice, very nice, very good, very good बेटा। अच्छा, पूर्णिमा कह रही है बी, लैक्टेट कहाँ से आ गया? अच्छा वो पहले का बता रहे हो। निकिता बोल रही है ए, ठीक है, देवेंद्र बोल रहा है ए, निकिता गुप्ता बोल रही है यस, जो किसमें फ्यूमरिक एसिड में कन्वर्ट करता है, very nice, A A, Arabia A, Ayesha A, Neelam A, Deepak Tanwar answer बताओ। सक्सिनेट डिहाइड्रोजिनेज जो किसमें भी पाया जाता है? प्रोकैरियोट्स में भी पाया जाता है। प्रोकैरियोट्स में कहाँ पे? प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा, है, क्लियर है? Succinate dehydrogenase, very nice, very nice. अगर नहीं बताते ना कोई भी इसका आंसर फिर पिटाई हो जाती। चलो next, foolish seedling disease of rice led to the discovery of, ये भी नहीं बताओगे तो पिटाई होगी। ये भी मैंने आपको बताया था कि जब हम आ, क्या पढ़ रहे थे, हार्मोन्स, प्लांट हार्मोन्स के बारे में पढ़ रहे थे, तो मैंने एक डिस्कवरी बताई थी जो किसने करी थी, बेकेन डिजीज, बेकेन। जापान में क्या बोलते हैं बेकेन को?
पागल है क्या? बेकेनियो, हाँ, तब भी मैंने आपको बताया था। तो जापान में हुई थी ये बता दिया, अब बता दो खुद ही कौन सी, किसके कारण हुई थी, कौन सा, क्या बोल रहे हैं? रक्षिता बोल रही है ए, आई ए ए, निकिता बोल रही है बी, निकिता बोल रही है बी, दिवेंद्र बोल रहा है बी, अराबिया बोल रही है बी, दीपक तनवर बोल रहा है बी, शिवांगी कहाँ चली गई? शिवांगी बोल रही है बी। अच्छा आ गया आंसर। तो फुलिश डिसीज को क्या बोलते हैं? बेकेन डिजीज भी बोलते हैं ना। ये कहाँ पे होती है? राइस सीडलिंग के अंदर होती है। राइस सीडलिंग किसके कारण होती है ये? किसके कारण होती है? फंगस के कारण होती है। कौन सा फंगस? फ्यूजी, याद है नाम, बड़ा अजीब सा था, गिबरलिया फ्यूजी कोरोए रोए। किसने की थी इसकी डिस्कवरी? कुरुसावा, भूल गए, कुरुसावा। हाँ, जब क्या, क्या गिबरलिक एसिड का, ठीक है, क्लियर है? चले मैम, मेरे आपको मेरे कमेंट नहीं दिखते हैं? दिखते हैं बेटा, जब करती है तो दिखते हैं। शिवांगी का मैंने थोड़ी कोई वो लगा रखा है अपने सिस्टम के अंदर कि शिवांगी का ऐप वो ना दिखे। हाँ चलो next, Quercus species are dominant component in, yes Quercus species अभी बताई थी मैंने, किसकी स्पीशीज होती है, कौन सी स्पीशीज होती है? क्यूरकस कौन सी होती है? ओक, है ना। कहाँ पे, कहाँ पे डोमिनेंट है? ओक ट्रीज जिन्हें हम बोलते हैं, कहाँ पे पाए जाते हैं? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। और भूला मत करो चीजें, मैंने लिखवाया था आपको पेपर में भी, आपके नोटबुक में भी लिखा होगा ये। तो पहले आंसर मेरा ही जाता है। ओके ओके बेटा, ओके। टेम्परेट डेडिशियस फॉरेस्ट में, ठीक है, वेरी गुड। क्यों, क्या? क्योंकि इनके कैसे ब्रॉड लीव्स होती है, है ना, ब्रॉड लीव्स होती है ना, और इनकी फ्लैट लीव्स होती हैं। ये कैसे प्लांट्स हैं? मोस्टली एवरग्रीन प्लांट्स हैं, एवरग्रीन है। ये कहाँ पे पाए जाते हैं? जहाँ पे वार्म टेम्परेचर होता है, वार्म तो टेम्परेट डेडिशियस फॉरेस्ट में ये मिलता है, ठीक है। मॉडरेट विंटर्स में मिलते हैं, लेकिन ज़्यादातर वार्म में मिलते हैं, ठीक है। आज मैम खुश है, मैम खुश इसलिए क्योंकि आप आंसर सही कर रहे हैं, आंसर सही कर रहे हैं मैम, इसलिए खुश है, है ना। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। In leaves of C four plants malic acid synthesization occurs in, क्या पूछा है अब? सी फोर प्लांट्स के अंदर मैलिक एसिड का सिंथेसिस कहाँ होता है? और बंडल शीट में, गार्ड सेल में, एपिडर्मल में, मीजोफिल सेल में। यस, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी आंसर बताओ क्या होगा। सी फोर प्लांट्स के बारे में बात की गई है, मैलिक एसिड का सिंथेसिस कहाँ होता है सी फोर प्लांट्स में? अभी अभी तो बताया है, अभी अभी बताया है, जल्दी बताओ कहाँ होगा, कहाँ होता है? बोल रहे हैं बंडल शीट में। अभी किसने लिख दिया ये बंडल शीट? नीलम ने, शिवांगी ने लिखा डी। शिवांगी ने अब चार चार बार करने शुरू कर दिया, मैम को दिखता नहीं है। आयशा ने डी, देवेंद्र ने डी, निकिता ने डी, नाबम ने डी, निकिता गुप्ता ने डी, अराब्या ने D, Lakshmi Paul mesophyll leaves, mesophyll cells, very nice. तो मैलिक एसिड का फॉर्मेशन कहाँ होता है? मीसोफिल में होता है, और फिर वो ट्रांसपोर्ट कहाँ होते हैं? वो बंडल शीट में। लेकिन सी ओ टू का फिक्सेशन और मैलिक एसिड का फॉर्मेशन मीसोफिल शीट में, सी फोर प्लांट्स में मीसोफिल सेल में होता है। ठीक है, क्लियर हो गया? अभी तो बताया था बेटा। चलो हाँ, रिपीटेड है ये क्वेश्चन, बस इसकी लैंग्वेज चेंज है। The C4 plants are photosynthetically more efficient than C3 plants because her bar time पे ओके अच्छा इसका आंसर बताओ। सी फोर प्लांट्स जो हैं वो फोटोसिंथेटिकली मोर एफिशिएंट है than C three plants. C three plants के कंपैरिजन में सी फोर प्लांट्स जो हैं वो सी थ्री प्लांट्स से मोर एफिशिएंट है। क्यों? The CO2 efflux is more prevented, क्योंकि वहां पे CO2 का इफ्लक्स प्रिवेंट करते हैं, रोकते हैं। They have more chloroplast, या the, the CO2 compensation point is more, CO2 generated during photo respiration is trapped and recycled through PEP carboxylase. Yes, जल्दी बताओ CO4 क्यों, अ, क्यों है? क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन? क्या लग रहा है? कंपनसेशन पॉइंट इज मोर। मुझे तो इसके आंसर दो दो लग रहे हैं, मुझे इसका करेक्ट आंसर दो लग रहे हैं। क्या किसी और को भी दो लग रहे हैं? यस। पहले तो हमने पढ़ा था कि सी फोर प्लांट्स की जो एनाटमी थी वो कैसी थी? क्रांस एनाटमी थी, है ना? तो उसके पास less CO two compensation point होता है, ये तो गलत है। पहला वाला ये जो बता रहे हैं बच्चे सी, वो तो गलत है, ठीक है। और क्लोरोफिल कंसंट्रेशन मोर होती है, क्लोरोफिल कंसंट्रेशन क्या होती है? मोर होती है। It has less CO two compensation. ये मैंने आपको, आ, आपकी लैंग्वेज बुक में, नोटबुक में लिखवाया है कि it has less CO two compensation, whereas यहाँ पे क्लोरोफिल जो है वो मोर है। क्लोरोफिल मोर होगा तो क्लोरोप्लास्ट भी तो ज्यादा होगा।
लेकिन मेरे को ये भी सही लग रहा है कि वो CO2 जनरेट करके फोटो रिसाइकल करते हैं और पेप कार्बोक्सिलेज में, ये भी ठीक है कि एटमॉस्फेरिक CO2 को यहाँ पे कौन फिक्स करता है, पेप करता है, पेप कार्बोक्सिलेज करता है, किसके अंदर, मीजोफिल शीट के अंदर। फिर ये कौन एक्सेप्ट करता है, यहाँ पे ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनता है, है ना, तो भी वो मोर एफिशिएंट हो सकता है। तो आप बताओ इसका आंसर क्या होगा? Surrounded by bundle sheath cells, हाँ वहां पे बी तो होगा, दे हैव मोर क्लोरोप्लास्ट, यही है, लेकिन एफिशिएंसी इसके कारण भी ज्यादा होती है, पर इसका मोर करेक्ट आंसर यही लग रहा है मेरे को भी, बी लग रहा है ज्यादा। नो मैम बी होगा ओनली, ठीक है बी होगा, ठीक है बी तो सही लग ही रहा था मेरे को, ये भी लग रहा था कि वो फोटो रेस्पिरेशन के दौरान पेप कार्बोक्सिलेज वहां पे काम करता है, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनता है, फिर वो ट्रांसफर होता है, जिसके कारण वो फोटोसिंथेसिस मोर एफिशिएंट है। पर करेक्ट जो एकदम एक्यूरेट लग रहा है वो बी लग रहा है, वो तो बी है, ठीक है। Next, electron from excited chlorophyll molecule of photosystem one are accepted first by, ये तो दोबारा आ गया, टू का कौन है, फोटोसिस्टम टू का क्यूनॉन, ना, प्लास्टोक्यूनॉन। चलो ये तो पढ़ लिया हमने। Now next, the energy releasing process in which the substrate is oxidized without an external electron acceptor is called. यहाँ पे क्या बोला है, एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस है, एक एनर्जी रिलीज करता है मतलब एटीपी बनाता है, जहां पे सबस्ट्रेट ऑक्सीडाइज्ड होता है किसके बिना, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के बिना, एक्सटर्नल बाहर से जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर्स लगे हुए होते हैं ना, उनके बिना यहाँ पे क्या हो रहा है, एनर्जी बन, तो क्या कहते हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन, ग्लाइकोलाइसिस, फर्मेंटेशन या फोटो रेस्पिरेशन। यस फटाफट बताओ क्या बोला है, एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस है, एनर्जी तो बन रही है, उसमें क्या हो रहा है, वहां पे सबस्ट्रेट की जरूरत, सबस्ट्रेट ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है, लेकिन वहां पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं है, वो चेन इलेक्ट्रॉन जो ट्रांसपोर्ट करते हैं, इलेक्ट्रॉन चेन ट्रांसपोर्ट जो होता है वहां पे कोई बाहर से सिस्टम नहीं लगा हुआ, तो उस प्रोसेस, कौन सा प्रोसेस है ये, एरोबिक रेस्पिरेशन में तो होता है बेटा, सेलुलर रेस्पिरेशन में तो आपका ग्लाइकोलाइसिस भी हो रहा है, क्रेब्स साइकिल भी हो रही है, ईटीसी लगा हुआ है, ग्लाइकोलाइसिस में भी लगे हुए हैं, लेकिन फर्मेंटेशन में मुझे लगता है इसका आंसर होगा fermentation. Anaerobic respiration, anaerobic respiration में कोई भी एक्सटर्नल एक्सेप्टर नहीं लगा होता, तो यहाँ से रिलीज होता है, यहाँ से रिलीज होता है क्या, एनर्जी, विदाउट, होती कम है लेकिन होती तो है, without an external electron acceptor. है, क्लियर है? चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ फटाफट से, ये तो सबको पता है, ये मैंने क्वेश्चन आपको एक क्लास में भी। हाइड्रोसीर की करेक्ट सीक्वेंस क्या है? ओक, लांटाना, वॉल्वॉक्स, हाइडला, पिस्टिया, सिरकप्स। ये ना शिवांगी बताएगी इसका आंसर, इसने कोई वो क्या कहते हैं कुछ याद करने की ट्रिक बनाई हुई है, है ना शिवांगी? जल्दी बताओ इसकी।
शिवांगी इसका आंसर बताओ फटाफट से, ट्रिक बताओ याद करने की ट्रिक। जब मैंने क्लास में बताया था हाइड्रोसीर, सबसे पहले कौन आते हैं, तो कौन से रूटेड होते हैं, कौन से रूटेड प्लांट्स होते हैं? Yes, B H P S C L O, इसने बनाया था। इसको याद भी करने का कोई तरीका है कि ऐसे ही बता दिया था? वॉल्वॉक्स, हाइड्रला, पिस्टिया, सिरकप्स, लैंटाना और दो, फिर क्या बनता है, ऑक, पूरा वो बन जाता है। सबसे पहले सबमर्ज आते हैं, ओ, सबसे पहले रूटेड प्लांट्स आते हैं, फिर सबमर्ज आते हैं, फिर उसकी नीचे वाली लेयर आती है, फिर फ्लोटिंग प्लांट्स आते हैं, फिर फ्लोटिंग के बाद वो क्या बना देते हैं, पूरा का पूरा, अ, स्वैम्प बनाते हैं, स्वैम्प के बाद वो पूरा फॉरेस्ट बना देते हैं। यस, ओक बनाते हैं। लास्ट में ओक है, मैंने तो यही याद किया है, लास्ट में ओक कैसे है, फॉरेस्ट बन जाएगा, और वॉलवॉक्स सबसे पहले आएगा, है ना। ठीक है, चलो ये बहुत बार पेपर में क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, चलो this is the last question, ये लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास में। फिर कल की क्लास में वॉल्वो हरियाणा पुलिस से लाओ। अच्छा, वॉल्वो हरियाणा पुलिस से लाओ, अरे वाह, nice nice Deepak Tanwar, very nice. चलो, biological chemical oxygen demand BOD in river water किसके कारण होती है? Increases when sewage get mixed with, uh, river water, remains unchanged when algal bloom occurs, has no relationship with, with concentration of oxygen in water, gives a measure of salom, uh, salmonella in water. क्या होता है BOD? BOD कितना ऑक्सीजन कंसंट्रेशन यूटिलाइज कर रहे हैं कोई ऑर्गेनिज्म के। चलो ये क्या होता है, हो गया। ए बोल रही है नीलम, ए बोल रही है नाबम, ए बोल रही है। Okay, increase when sewage gets mixed with river water, very nice. जब सीवेज मिक्स हो जाता है किसके साथ, रिवर वाटर के साथ, तो बीओडी इंक्रीज कर जाता है इसका रिवर वाटर। जब सीवेज रिवर वाटर में मिक्स हो जाएगा तो बीओडी क्या कर जाएगा, increase. Yes, A is correct, Rabia A is correct, Ayesha A is correct, very nice, very good. चलो this is all about today's class. आज की क्लास के लिए हमने इतने क्वेश्चंस करे। कल हम न्यू, न्यू टॉपिक के साथ, मैंने अभी इसमें 5 क्वेश्चन बचे हैं, वो 5 क्वेश्चन आपको होमवर्क में करने हैं, ठीक है। ये 50 क्वेश्चंस हैं, 50-50 क्वेश्चंस हम रोज दिन करेंगे किसके, हर एक यूनिट के। अब ये 5 क्वेश्चन, नेक्स्ट जो 5 क्वेश्चन है हमेशा वो आपके क्या जाएँगे, होमवर्क में जाएँगे और आप वो घर में अटेम्प्ट करोगे और मुझे टेलीग्राम चैनल पर उसके आंसर शेयर करोगे, ठीक है। क्लियर है? तो रोज हम, अ, करेंगे। 37 क्वेश्चन हुए हैं, 40 हो गए हैं बेटा, ठीक है। अब हम, अब हम क्या करेंगे, बाकी 5 क्वेश्चंस आपको घर से होमवर्क के लिए, ठीक है। क्लियर है? जो नहीं आएगा वो पूछेंगे।
Very hot people in summer, very hot people in summer, love okay, bye bye, bye bye Deepak Tanwar, see you guys tomorrow same time 11 o'clock sharp, sharp 11 o'clock आपको आना है। किसके लिए? इन्हीं क्वेश्चंस। क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, किसके लिए? आपके एग्जाम के लिए। मैं बार बार बोल रही हूँ, ये देखा कैसे आपने पीछे सारा का सारा रिवाइज किया हुआ था, तब आपको ये क्वेश्चंस आ रहे हैं। ऐसे ही आपका हर यूनिट रिवाइज हो जाएगा। क्लियर है मैम? पीडीएफ प्रोवाइड नहीं हुई कल की, ओके आज हो जाएगी बेटा, ठीक है आयशा, आज हो जाएगी। चलो, और इसकी भी पीडीएफ मैं आज प्रोवाइड करा दूंगी आपको। ओके मैम, जेनेटिक्स आगे के लेक्चर प्लीज प्रोवाइड करा दीजिए, ठीक है ओके। जेनेटिक्स हम अभी जेनेटिक्स का जब रिवीजन करेंगे ना, फिर उसके साथ साथ हो जाएगा वो कवर। चलो नेक्स्ट, अब हम कल की क्लास में ह्यूमन फिजियोलॉजी करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। Bye bye, take care, have a nice day.